हेलो भाइयों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं जो न्यूजीलैंड और इंडिया के बीच तीसरा ओडीआई मैच खेला जाने वाला है, जो कि खेला जाएगा सुबह सात बजे हागले ओवल क्रिस्टल न्यूजीलैंड में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में, बस आपको वीडियो अंत तक देखना है, जिससे आपको आपकी ड्रीम इलेवन की टीम बनाने में सब बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर नया हो तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल टीम्स और लास्ट मिनट टिप्स और ट्रिक्स मिलते हैं। तो जल्दी से आकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। अगर मैच की बात करें तो पिच की बात करें तो बहुत ही अच्छा बैटिंग ट्रैक होगा, ध्यान रखना, जहाँ पर फास्ट बॉलर जनरली ज़्यादा विकेट पाते हैं स्पिनर्स के मुकाबले। एवरेज पासिंग स्कोर की बात की जाए तो दो सौ साठ से दो सौ सत्तर बन सकता है। और इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात की जाए ओडीआई में तो अभी तक एक सौ बारह मैच हुए हैं, जिसमें इंडिया ने पचपन मैचों में जीत दर्ज की, न्यूजीलैंड ने पचास मैचों में जीत दर्ज की, छः मैच वॉश आउट हो गए हैं। और इस ग्राउंड पर मैचेज की बात की जाए जहां पर ये ओडीआई मैच खेला जाने वाला है तो टोटल अभी तक बाईस ओडीआई मैच खेले गए हैं। ग्यारह में बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है, ग्यारह में बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता है, कोई खास अंतर है नहीं। अब हम लोग पहले बात करेंगे इंडिया की। तो इंडिया की बात की जाए तो इंडिया को पिछले पांच ओडीआई मैचों में से दो में हार मिली है और दो में जीत मिली है और एक का रिजल्ट नहीं निकला। यहां से ओपन करने वाले हैं शिखर धवन, उनके साथ ओपन करेंगे शुभमन गिल। शिखर धवन की बात की जाए ओडीआई में एक सौ तिरसठ मैच खेले हैं, सड़सठ सैंतालीस रन स्कोर किए हैं। हेड टू हेड में चौदह मैच खेले हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ ओडीआई में चार सौ पैंतीस रन स्कोर किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो सैंतीस, सैंतालीस, चौवन, बहत्तर और तीन अच्छे फॉर्म में चल रहा है, मस्ट पिक होने वाला है, खासकर हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में ध्यान रखना। उनके साथ आएंगे शुभमन गिल, ओडीआई में चौदह मैच अभी तक खेले हैं, छह सौ इकहत्तर रन स्कोर किए, इकसठ की ओर से बहुत ही अच्छा प्लेयर नजर आता है ओडीआई का। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो चार मैच खेले हैं, एक सौ ग्यारह रन स्कोर किए हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो चार, एक सौ छब्बीस, पैंतालीस, पचास और पैंतालीस not out, ये भी बहुत ही तगड़े फॉर्म में चल रहा है, मस्ट पिक होने वाला है। उनके बाद आएंगे श्रेयस अय्यर, ओडीआई में पैंतीस मैच उन्होंने खेले हैं, जिसमें तेरह सौ उन्यासी रन स्कोर किए हैं, उनचास की ओर से। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो न्यूजीलैंड के खिलाफ पाँच मैच खेले हैं, जिसमें दो सौ सत्तावन रन स्कोर किए हैं, चौहत्तर की बेहतरीन ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो तिहत्तर, चौंतीस, तेरह, जीरो और अस्सी, ध्यान रखना है शॉर्ट्स बॉल के खिलाफ फंसते हैं श्रेयस अय्यर। उनके बाद आएंगे ऋषभ पंत, ओडीआई में उनतीस मैच उन्होंने खेले हैं, जिसमें आठ सौ पचपन रन स्कोर किए हैं, चौंतीस की ओर से। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो तीन मैच खेले हैं, इसमें सैंतालीस रन स्कोर किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो इतने अच्छे फॉर्म में चल नहीं रहे हैं। उनके बाद आएंगे सूर्य कुमार यादव, ओडीआई में पंद्रह मैच उन्होंने खेले हैं, तीन सौ अठहत्तर रन स्कोर किए हैं। और हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो न्यूजीलैंड के खिलाफ दो ओडीआई मैच खेले हैं, जिसमें अड़तीस रन स्कोर किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो चौदह, एक सौ ग्यारह not out, तेरह, चार और चौंतीस not out, अच्छा प्लेयर है, साथ में अच्छे फॉर्म में भी चल रहा है, ध्यान रखना। उनके उनके बाद आएंगे दीपक हुड्डा, ओडीआई में नौ मैच उन्होंने खेले हैं, एक सौ इकतालीस रन स्कोर किए, तीन विकेट निकाले हैं, ध्यान रखना बॉलिंग कभी कभार करा लेता है, right arm off break. Recent form की बात की जाए तो बाईस रन जीरो विकेट, छः run zero wicket, zero run zero run चार विकेट और नौ नाबाद जीरो विकेट। उनके बाद आने वाले हैं वाशिंगटन सुंदर। ओडीआई में इन्होंने आठ मैच खेले हैं, चौरानवे रन स्कोर किए हैं, आठ विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैचेज की बात की जाए तो दो मैच खेले हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ ओडीआई में, जिसमें सैंतीस not out run score किए हैं, कोई विकेट नहीं मिला है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो चार रन दो विकेट, बाईस रन एक विकेट, सत्ताईस रन एक विकेट, जीरो रन एक विकेट, सैंतीस नाबाद जीरो विकेट। उनके बाद आने वाले हैं दीपक चाहर। ओडीआई में इन्होंने दस मैच खेले हैं, एक सौ अस्सी रन स्कोर किए हैं, पंद्रह विकेट निकाले हैं, इकतीस रन दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट इनका रिसेंट फॉर्म है। उनके बाद आएंगे अर्शदीप सिंह। इन्होंने टी ट्वेंटीज में इक्कीस मैच खेले हैं इंडिया के खिलाफ, जिसमें तैंतीस विकेट निकाले हैं। ओडीआई मैचेज की बात की जाए तो दो मैच अभी तक खेले हैं, जिसमें एक में तो बॉलिंग ही नहीं किए थे पिछले वाले में और जीरो विकेट निकला है एक और मैच में। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो उनकी एक wicket, zero wicket, zero wicket, चार विकेट और जीरो विकेट। उनके बाद आने वाले हैं उमरान मलिक। आईपीएल में इन्होंने सत्रह मैच खेले हैं, जिसमें चौबीस विकेट निकाले हैं। ओडीआई में इंडिया के लिए केवल दो मैच अभी तक खेले हैं, जिसमें एक मैच खेले थे जिसमें दो विकेट निकाले थे और एक मैच में बॉलिंग नहीं किया था पिछला वाले मैच में जो रद्द हो गया था। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और दो विकेट। उनके बाद आने वाले हैं युजवेंद्र चहल। ओडीआई में उन्होंने उनहत्तर मैच खेले हैं, जिसमें एक सौ अट्ठारह विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैचेज की बात की जाए तो न्यूजीलैंड के खिलाफ तेरह मैच खेले हैं, जिसमें बीस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन बॉलर अच्छा है, ध्यान रखना। स्टार्टिंग के ओवर सब यहाँ से डालने वाले हैं ए सिंह, डी चाहर और डब्ल्यू सुंदर। डेथ के ओवर डालेंगे वाई चाहल, डी चाहर और यू मलिक और ए सिंह। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं जो भी खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से खासकर आप पिक कर सकते हैं शिखर धवन को, उसके साथ पिक कर सकते हैं शुभमन गिल को और उसके साथ साथ श्रेयस अय्यर या फिर सूर्य कुमार यादव में से किसी एक को। उसके साथ साथ पिक कर सकते हैं बॉलिंग सेक्शन से दीपक चाहर को, ये बैटिंग भी कर लेता है। उसके साथ साथ पिक कर सकते हैं अर्शदीप सिंह या फिर उमरान मलिक में से किसी एक को। तो ये तो बात हो गई इंडिया की, बात करते हैं न्यूजीलैंड की। तो न्यूजीलैंड की बात की जाए तो न्यूजीलैंड को पिछले पांच ओडीआई मैचों में से सिर्फ एक ओडीआई मैच में जीत मिली है, एक रद्द हो गया था और तीन में हार मिली है। ध्यान रखना, यहाँ से ओपन करने वाले हैं फिन एलन, उनके साथ ओपन करेंगे डेवोन कॉनवे। फिन एलन की बात की जाए ओडीआई में दस मैच खेले हैं, तीन सौ तीस रन स्कोर किए हैं, पैंतीस की ओर से। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो इंडिया के खिलाफ एक ओडीआई मैच खेले हैं जिसमें बाईस रन स्कोर किए थे। सन फॉर्म की बात की जाए तो बत्तीस, चार, जीरो, तीन और बाईस, इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, खासकर लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर्स के खिलाफ ये फंसते हैं, ध्यान रखना। उनके साथ आएंगे डेवोन कॉनवे। ओडीआई में उन्होंने ग्यारह मैच खेले हैं, तीन सौ तिरसठ रन स्कोर किए हैं, चालीस की ओर से। अच्छा बैट्समैन है, ध्यान रखना, टेक्निकली बहुत ही अच्छा बैट्समैन है। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो एक मैच खेले हैं, चौबीस रन स्कोर किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो अट्ठाईस, इक्कीस, पच्चीस, उनसठ और चौबीस। उनके बाद आएंगे केन विलियमसन। ओडीआई में एक सौ सत्तावन मैच इन्होंने खेले हैं, तिरसठ सौ नब्बे रन स्कोर किए हैं, सैंतालीस की ओर से। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो छब्बीस मैच खेले हैं, एक हज़ार अठहत्तर रन स्कोर किए हैं, चौवालीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो चालीस, इकसठ, छियालीस, इकसठ और चौरानवे not out. बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रहा है। कैप्टन वाइस कैप्टन का प्रबल दावेदार रहने वाला है ड्रीम इलेवन की टीम में। के बाद आएंगे डेरिल मिचेल। ओडीआई में इन्होंने बारह मैच अभी तक खेले हैं, तीन सौ तिहत्तर रन स्कोर किए हैं, इक्यावन की ओर से एक विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैचेज की बात की जाए तो एक मैच खेले हैं जिसमें ग्यारह रन स्कोर किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो इकतीस not out, तिरपन not out, दस, दस और ग्यारह। ध्यान रखना है ड्रीम इलेवन में सिर्फ पंद्रह परसेंट लोगों ने इसको सेलेक्ट किया हुआ है, लेकिन एक ट्रम्प कार्ड साबित हो सकता है। नंबर चार पर बल्लेबाजी करेगा, साथ में दो तीन ओवर भी डाल सकता है अपने, तो बहुत ही अच्छा प्लेयर भी है टेस्ट का खासकर, तो ध्यान रखना ओडीआई में यूटिलाइज कर सकता है। उनके बाद आएंगे टॉम लाथम। ओडीआई एक सौ सोलह मैच खेले हैं जिसमें तैंतीस सौ बयासी रन स्कोर किए हैं छत्तीस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो अट्ठारह मैच खेले हैं इंडिया के खिलाफ जिसमें आठ सौ छियालीस रन स्कोर किए हैं सड़सठ की ओर से। बहुत ही शानदार फॉर्म रहा है इसका इंडिया के खिलाफ, ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो एक सौ तिरालीस not out, पच्चीस जीरो उनसठ और एक सौ पैंतालीस not out. उनके बाद आएंगे ग्लेन फिलिप। ओडीआई में इन्होंने आठ मैच खेले हैं जिसमें एक सौ सत्तावन रन स्कोर किए हैं, तीन विकेट निकाले हैं, ध्यान रखना। राइट आर्म ऑफ ब्रेक भी कभी कभार बॉलिंग करा लेता है। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो एक मैच खेले हैं इंडिया के खिलाफ ओडीआई में जिसमें बैटिंग नहीं कर पाए थे। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो बासठ, सत्रह, छः, बारह और चौवन। उनके बाद आएंगे माइकल ब्रेसवेल। ओडीआई में इन्होंने तेरह मैच खेले हैं जिसमें दो सौ चौसठ रन स्कोर किए हैं, दस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो दो विकेट, दो विकेट, एक नाबाद, दो विकेट, ग्यारह रन, जीरो विकेट और जीरो विकेट। विकेट मिलने के उनके चांसेस बहुत ही कम रहेंगे, ध्यान रखना। उनके बाद आएंगे मिचेल सैंटनर। ओडीआई में इन्होंने छियासी मैच खेले हैं जिसमें एक हज़ार सत्तावन रन स्कोर किए हैं, छियासी विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो सत्रह मैच खेले हैं जिसमें दस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो एक wicket, दो run, zero wicket, zero wicket, zero wicket और जीरो विकेट। उनके बाद आने वाले मैट हेनरी। ओडीआई में इन्होंने चौंसठ मैच खेले हैं जिसमें एक सौ सोलह विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो आठ मैच खेले हैं जिसमें पंद्रह विकेट निकाले हैं। इंडिया के खिलाफ ध्यान रखना, इंडिया के खिलाफ इसका रिकॉर्ड अच्छा है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो पाँच wicket, चार wicket, zero wicket, zero wicket और एक विकेट। उनके बाद आने वाले हैं टिम साउदी। ओडीआई में उन्होंने डेढ़ सौ मैच खेले हैं अभी तक जिसमें दो सौ दो विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए तो तेईस मैच खेले हैं जिसमें तैंतीस विकेट निकाले हैं इंडिया के खिलाफ। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो जीरो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, तीन विकेट और जीरो विकेट। उनके बाद आएंगे लॉकी फर्ग्यूसन। ओडीआई में उन्होंने छियासी मैच खेले हैं, अस्सी विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो छः मैच खेले हैं, सात विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट और जीरो विकेट। अब यहाँ से स्टार्टिंग के ओवर डालने वाले हैं T Southee, M Henry, L Ferguson. Death के ओवर डालेंगे M Henry, A Milne, L Ferguson, T Southee. Bench में जो प्लेयर हैं अगर कोई खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से आप पिक कर सकते हैं केन विलियमसन को। उसके साथ साथ अगर आपको टेन टॉम लॉथम को ड्रॉप करके रिस्क लेना है तो डेरिल मिचेल को भी पिक कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा पिक होने वाला है। उसके साथ साथ पिक कर सकते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से डेवोन कॉनवे को और उसके साथ साथ पिक कर सकते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से मिचेल सैंटनर को पिक कर सकते हैं। उसके साथ साथ बॉलिंग सेक्शन में आप पिक कर सकते हैं टिम साउदी को और उसके साथ साथ मैट हेनरी या फिर लॉकी फर्ग्यूसन में से किसी एक को। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है डी कॉनवे और टी लाथम को। बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है यस धवन, के विलियमसन, यस गिल और यस यादव को। और ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है यम सैंटनर को। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है T Southee, L Ferguson, D Chahar और ए सिंह को। कैप्टन में रहने वाले के विलियमसन, वाइस कैप्टन रहेंगे यस धवन। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी टॉस और लाइनअप आउट होने के बाद। तो thank you भाई, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलती है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। Thank you.